हेलो एवरीवन, आज मैं जो रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये पहाड़ों की रेसिपी है और ये रेसिपी मैंने सौरभ जोशी की माँ से सीखा है। आप सोच रहे होंगे सौरभ जोशी कौन, वही जो आजकल ब्लॉग की दुनिया में छाए हुए हैं। ये रेसिपी उन्होंने अपनी ब्लॉग में उनकी माँ ने बताया था और उन्होंने बनाया भी था, तो वही रेसिपी मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। देखती हूँ मैं उनके जैसा बना पाती हूँ या नहीं। तो आज ना 22 तारीख है और आज बहुत ही पटाखे वगैरह चल रहे हैं, तो आप देखिएगा थोड़ा सा ना आवाज़ आएगी तो डिस्टर्ब मत होइएगा, ध्यान दीजिएगा आप अपनी रेसिपी पे। तो मैंने लिया है इसके लिए गुड़, और गुड़ को मैं पहले कूट लेती हूँ। तो गुड़ को कूट करके हमें इसका पानी बनाना है। गुड़ को कूट लेती हूँ क्योंकि छोटा-छोटा जब यदि हो जाएगा ये तो इसका पानी जल्दी बन जाएगा। अगर आप इसी तरह बड़ी-बड़ी डलियाँ डाल देंगे तो इसको गलने में टाइम लगेगा। तो मैंने इसीलिए इसे कूट लिया है। आप चाहें तो ग्रेट कर लीजिए या फिर इसे नाइफ़ से काट लीजिए। और इसमें डाल लेते हैं गुड़ के डूबने के लायक पानी। बहुत ज़्यादा पटाखे छूट रहे हैं, तो अब मैं इसमें पानी पानी आपको ज़्यादा नहीं डालना है, बस इतना कि गुड़ गल जाए। तो जितना गुड़ डूब जाए आपका उतना ही इसमें आपको पानी डालना है। और अब इसे लो टू मीडियम पे चढ़ा देते हैं ताकि ये धीरे-धीरे गुड़ हमारा गले। आपको फ्लेम तेज़ नहीं करना है वरना ये चाशनी बनने लग जाएगा, क्योंकि हमें इस रेसिपी में चाशनी की ज़रूरत नहीं है। तो इसे छोड़ देते हैं गलने के लिए कम आंच पे। और अब ले लेती हूँ मैं आटा। तो मैंने लिया है आधा किलो आटा। तो आधा किलो आटा में आपको 250 ग्राम गुड़ लेना है। ये आपका माप रहेगा जैसा कि मैंने बनाया है। उन्होंने कोई माप तौल नहीं बताया था, लेकिन मैं बता बना रही हूँ तो इसमें मैंने माप कर लिया है। और आटे में ये रेगुलर आटा है, वही जिसका हम रोटी बनाते हैं। थोड़ी सी अजवाइन डाल ली है हाथों पे मसल करके, और 2 चम्मच मैंने घी ले लिया है। और अब मैं इसमें ले लूँगी 2 से 3 चम्मच दही। तो दही आप पुराना मत लीजिएगा, फ्रेश दही लीजिएगा। और ले लिया है मैंने थोड़ा सा दूध, यानी कि जितना दही लिया है उसका आधा मैंने इसमें दूध डाल लिया है, क्योंकि हम गुड़ का पानी बना रहे हैं तो दूध, दूध हमें इसमें ज़्यादा नहीं डालना है। तो अब इसे इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं और इधर देख लेते हैं अपने गुड़ के पानी को। तो हमारा गुड़ का पानी भी इधर देखिए सारा गुड़ अच्छी तरह गल गया है। आप चाहें तो इस स्टेज पे अपने गुड़ के पानी को छान लीजिए, ताकि कई बार गुड़ में कुछ मोटा रह जाता है तो वो छान लेंगे तो निकल जाएगा। तो मेरे गुड़ में नहीं है कुछ। और गुड़ के पानी को ठंडा कर लेना है हमें। ठंडा करने के बाद ही आपका, आपको इसका आटा लगाना है। तो यहाँ मैंने आटा लगाया है। आटा यहाँ पे आपको हार्ड यानी कि कड़ा गूँथना है, जैसा कि उन्होंने बताया था बनाते वक्त कि आटा थोड़ा सा कड़ा होना चाहिए इसका। तो मैंने आटे को थोड़ा कड़ा ही गूँथा है। बाकी अगर कुछ गलती हो तो प्लीज़ अगर देखेंगी तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा और बताइएगा कि सही क्या है और गलत क्या है मेरी रेसिपी में। तो ये देखिए, इस तरह मैंने इसे गूँथ लिया है और अब इसका इस तरह लंबा लंबा हथेलियों पे या फिर आप जो चकला बेलन होता है उस चकले पे रख करके या अपने सरफेस पे रख करके हाथों की हेल्प से इस तरह लंबा लंबा कर लीजिए। उस ब्लॉग में उनकी पूरी फैमिली बैठ करके एक साथ ये रेसिपी बना रही थी, बहुत ही अच्छा लग रहा था, लेकिन मैं यहाँ पे अकेले ही बना रही हूँ और इस तरह इसको शेप में दे दूँगी। ये देखिए, और वहाँ तो बच्चे बहुत अलग-अलग तरह के डिज़ाइन बना रहे थे, तो मैं भी चलिए आगे थोड़ा बहुत देखूँगी। पहले तो ये मैं बना लेती हूँ इस तरह इसका शेप दे करके, क्योंकि शायद इसका शेप यही होता है, क्योंकि मैंने ये रेसिपी इससे पहले कभी ना खाई है और ना कभी पहले देखी है। तो क्योंकि गांव की और हर स्टेट की हर जगह की रेसिपी कुछ ख़ास होती है, जो कि आप जब कहीं अंदर जाएंगे ना, किसी गांव में या किसी ऐसे लोग से मिलेंगे, तभी आपको ये रेसिपी मिल पाती है। तो मैंने इस तरह अपनी ghughuta, उन्होंने इसका नाम ghughuta दिया था, बच्चे घुघुती कह रहे थे, घूघूत कह रहे थे। तो ये देखिए मैंने भी थोड़ा सा हार्ट से थोड़ा सा जलेबी की तरह बना लिया है। और अब कढ़ाई में ले लेती हूँ घी। तो घी या तेल आप जिस भी चीज़ में बनाना चाहते हैं बनाइए, और इसे हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। तो मैंने एक छोटा सा टुकड़ा आटा का डाला है, तो ये देखिए एकदम आराम आराम से ऊपर आ रहा है। इसका मतलब हमारा तेल परफेक्ट गर्म है, क्योंकि अगर आप तेज़ पे इसे फ्राई करेंगे तो ये अंदर से कच्चा रह जाएगा और ऊपर से ये बिल्कुल लाल हो जाएगा। तो इसलिए आपको फ्लेम को अपने लो ही रखना है। और इसे डाल लिया है। तो एक बार में देखिए कितना सारा ये ghughuta फ्राई हम कर सकते हैं। तो मैंने तो छोटा ही कढ़ाई लिया है, आप चाहें तो बड़ा कढ़ाई ले लीजिए, लेकिन स्वाद इसका काफ़ी अच्छा, जब मैंने बनाया और इसे टेस्ट किया तो बहुत ही अच्छा मुझे इसका स्वाद लगा। आप इसे बना करके रख सकते हैं स्टोर करके, और बच्चे बड़े सब इसे बहुत ही स्वाद से खाएंगे क्योंकि ये गुड़ है इसमें, तो सर्दियों में तो गुड़ वैसे भी खाने का बहुत ही फ़ायदा होता है। तो इसे डाल करके आपको छोड़ देना है। और आज काफ़ी ठंड है तो मैं ना हाथ भी थोड़ा सेक ले रही हूँ क्योंकि मुझे अभी इसे छूना नहीं है। तो हल्का हल्का बीच बीच में मैं अपनी कढ़ाई को हिला दे रही हूँ क्योंकि मैं सोच रही हूँ कि अगर मैंने इसे बीच बीच में छुआ तो हो सकता है इसका शेप ख़राब हो जाए, तो मुझे इसका शेप ख़राब नहीं करना है। तो ये देखिए कलर आ गया है अच्छा सा, और ये ठंडा होगा तब पता चलेगा कि ये कैसा हुआ है, अंदर से कच्चा है या पका, पका हुआ है। और अब मैं अपना और भी जो मैंने बना करके रखा है उसे मैं डाल लेती हूँ। थोड़े से मैंने जलेबी का शेप दे दिया है, एक दो हार्ट का शेप दे दिया है। और इसी तरह मैं अपने इस दूसरे बैच को भी फ्राई कर लेती हूँ। तो अगर आपका थोड़ा तेल गर्म हो जाए तो आप थोड़ा सा गैस बंद कर दीजिए और फिर आप दोबारा से इसे जला करके बनाइए, वरना ये तेज़ पे आपका ghughuta बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, अंदर से कच्चा ही रह जाएगा और ऊपर से एकदम से इसमें कलर आ जाएगा। तो मैं कहाँ रिकॉर्डिंग करूँ समझ नहीं आ रहा था, तो इसलिए मैंने लास्ट में ये रिकॉर्डिंग मैं रात में कर रही हूँ। रात के ग्यारह बज रहे हैं, फिर भी पटाखों की आवाज़ आपको सुनाई दे रही है। तो आज राम जन्म उत्सव है, इसलिए उनकी स्थापना हुई है और उसी उपलक्ष्य में, अयोध्या की खुशी के उपलक्ष्य में हर शहर में ये पटाखे छूट रहे हैं। तो हमारा ghughuta तैयार हो गया है। चलिए चलते हैं लेकर के इसे बना करके सबको देने के लिए और सबको टेस्ट कराऊंगी कि बताइए ये ghughuta सबको कैसा लगा। तो चलिए एक तोड़ करके देखते हैं कि ये कैसा हुआ है, अंदर से कैसा है। और बाहर से तो कलर काफ़ी अच्छा आया है, लेकिन अंदर से चलिए एक हम लोग पहले तोड़ लेते हैं। तो बहुत ही परफेक्ट बना है। ये देखिए, आप बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आपने पहले कभी बनाई है और खाई है? अगर हाँ तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इसका टेस्ट आपको कैसा लगा। तो मिलेंगे फिर अगली बार अगली रेसिपी में, तब तक के जय श्री राम।